आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है विस्कासिता के अनुप्रयोग लिखिए। तो विस्कासिता के अनुप्रयोग से दोस्तों की विस्कासिता अर्थात श्यानता, और श्यानता क्या होती है? द्रव का गाढ़ापन, ठीक है। तो विस्कासिता के अनुप्रयोग या आप कह सकते हो जो श्यानता है, ठीक है, तो श्यानता का हम कहाँ उपयोग करते हैं, अनुप्रयोग मतलब आप कहाँ कहाँ उपयोग करते हैं। तो श्यानता को प्रदर्शित करता है दोस्तों जनरली श्यानता गुणांक से, ठीक है। तो सबको एक एक करके समझते हैं कि क्या होता है। तो सबसे पहले श्यानता समझते हैं। तो श्यानता होता है द्रव का गाढ़ापन। तात्पर्य यह है कि कोई भी द्रव जो होता है, मतलब कोई भी तरल पदार्थ, तो तरल पदार्थ के किन्हीं भी जो दोस्तों आपस में पास पास में स्थित होते हैं, तो इनके मध्य में क्या लगता है, एक प्रकार का ससंजक बल लगता है, ठीक है। और इन संजक बलों का जो परिमाण होता है अगर अधिक है तो वो कैसा रहेगा, द्रव अधिक गाढ़ा, और इसी परिमाण अगर कम है तो वह कैसा रहेगा, कम गाढ़ा। मतलब यह है कि श्यानता तरल का वह गुण होता है जिसके कारण तरल की विभिन्न परतों के मध्य में जो आपेक्षिक गति होती है विरोध होता है। तात्पर्य यह कि अगर आप दोस्तों यह पानी की बूंद है और यह शहद की बूंद है, ठीक है, तो यह है शहद और यह है पानी। तो जब आप इसको एक तिरछे किसी प्लेट पे क्या करते हैं, गिराते हैं साथ में, तो पानी है जल्दी क्या कर देगा, तो बह जाएगा, परंतु शहद है वो धीरे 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 बहेगा, ठीक है। तो इससे क्या पता चल रहा है कि जिसमें सबसे ज्यादा विरोध हो रहा है, मतलब इसके अणुओं की या परतों के में क्या लग रहा है, बल लग रहा है, यह क्या कर रहा है, रोकने का प्रयास कर रहा है। तो ये जो गति हो रही है यहाँ पर, इस गति को विरोध करना ही क्या कहलाता है, श्यानता कहलाती है। मतलब श्यानता जो होती है पानी का बहुत कम होता है और शहद का बहुत अधिक होता है। तो आप इसको इस प्रकार से समझ सकते हैं। तो श्यानता को अगर प्रदर्शित किया जाता है तो आपको बताया है उसे श्यानता गुणांक अर्थात ईटा से प्रदर्शित किया जाता है, जो होता है तो एफ के बटे में ए डी बी के बटे में डी एक्स। मतलब यह है दोस्तों कि ये डी बी के बटे में डी एक्स मतलब वेग में दूरी के सापेक्ष परिवर्तन, अर्थात इसको कह सकते हैं दोस्तों वेग की प्रवणता, ठीक है। तो अब यहाँ यह ईटा के मान उसके ऊपर निर्भर होता है कि आपको श्यानता का किस प्रकार से उपयोग करना है। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं किससे दोस्तों, जो आप कोई भी इंजन में या आप उपयोग करते हैं किसी भी द्रव का या तरल का जिसका श्यानता अधिक होता है। पर ये यह है कि जैसे आप मशीनों में क्या डालते हैं, तेल डालते हैं, स्नेहक तेल डालते हैं ताकि उसमें क्या ना हो, घर्षण ना हो, ठीक है। तो मशीनों में जब आप स्नेहक तेल चूज करते हैं तो मशीन के लिए कह सकते हैं स्नेहक जो तरल होता है या तेल होता है उसका श्यानता गुणांक ईटा का मान कैसा रखा जाता है दोस्तों, हमें देखना होता है, ठीक है। क्योंकि ऐसा कहा जा सकता है कि तो ईटा है उसका मान कैसा रहना चाहिए, लगभग नियत रहना चाहिए, तापमान के साथ में कैसा परिवर्तन हो रहा है, ठीक है।
तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि मशीनों और मोटरों में अलग अलग मोटरों में अलग अलग प्रकार के स्नेहक तेल डाले जाते हैं ताकि उनके जो पुर्जे हैं उनके मध्य में घर्षण ना हो तो वहाँ पे श्यानता का बहुत अधिक महत्व होता है। दूसरा इसका जो अनुप्रयोग आप देख सकते हैं, वह किसी भी तेज़ी से चलने वाली वस्तु के मध्य में मंदन पैदा करने के लिए, उसका जो एक समान करने के लिए इस गुण का उपयोग में लाया जा सकता है। तेज वेग से चलने वाली है, ठीक है? से चलने वाली वस्तु को धीमा करने के लिए आप ऐसा कह सकते हैं, ठीक है? उसका वहाँ पे क्या कर सकते हैं, श्यानता गुणांक का उपयोग में ला सकते हैं। तीसरा जो सबसे बेस्ट उसका उपयोग है दोस्तों, वह क्या है कि इसके गुणांक के मान अर्थात ईटा से आप अनुभार भी ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है? तो अनुभार ज्ञात करने के लिए या आप कह सकते हैं कि जटिल योगों की को की संरचना ज्ञात में भी आप ईटा का उपयोग करते हैं और यही हमारे प्रश्न का उत्तर है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।